इन्वेंटरी प्रभावी इन्वेंटरी मैनेजमेंट वो होता है जो कस्टमर की जरुरतों के हिसाब से जल्दी से रिस्पॉंस करने में सक्षम हूँ इसी के साथ और प्रेशनल एफिशेंसी को प्रभावित किये बिना जरुरी ओडरेशन्स भी कर सके अगर आप अपनी इन्वेंटरी में कुछ नए प्रॉडर्ट्स एड करना चाहते हैं तो न्यू इन्वेंटरी ओप्षिन पर क्लिक करें यहां क्लिक करने पर एक नई स्क्रीन खुलेगी जहां आपको इन्वेंटरी की डॉक्युमेंट देट और नमबर एंटर करना होगा इसके बाद आपको उस प्रॉडर्ट का नाम एंटर करना होगा जो आप इन्वेंटरी में एड करना चाहते हैं जब आप नाम इंसर्ट कर देंगे तो आप अविलेबल स्टॉक समान प्रॉडर्ट के लिए रिजर्वेशन देखने के बाद डेमेज सहीत नया स्टॉक देख पाएंगे अगर आप लिस्ट में से एक से ज़्यादा प्रॉडर्ट एड करना चाहते हैं तो प्रॉडर्ट की एक्स्ट्रा लाइन एड करने के लिए एड लाइन पर क्लिक करें एड लाइन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको वो स्क्रीन दिखेगी जहां नए प्रोड़क्ट के लिए एक्स्ट्रा लाइन एड हुई है एड लाइन ऑप्शन पर क्लिक करके आप जितनी मर्जी उतनी लाइन्स एड कर सकते हैं एड एक्स्ट्रा टेक्स्ट, प्रोड़क्ट के लिए एक्स्ट्रा टेक्स्ट एड करने के लिए एक्स्ट्रा टेक्स्ट आप्शन की मदद ले, इस आप्शन से आप अपने प्रोड़क्ट के लिए टेक्स्ट टेम्पलेट्स एड कर पाएंगे, जब आप अपने प्रोड़ action की साथ एक alert message आएगा. Okay click करने पर product आपकी inventory की list में save हो जाएगा लेकिन cancel click करने पर वो save नहीं होगा. Current stock Inventory में कितना current stock available है ये देखने के लिए current stock option की मदल ले. इस option से आप एक ही जगह पर अपनी inventory में available सभी goods और products की list देख पाएंगे इतना ही नहीं आप किवल एक location नहीं बलकि अलग-अलग locations के warehouses का stock एक जगह पर देख सकते हैं इसके अलावा आप product के नाम और location से भी stock को search कर सकते हैं जब आप current stock option पर click करेंगे तो आपकी सामने एक list खुलेगी जिसमें location का नाम जहां stock available है, product का नाम, on stock available, damage, reservation on order, on delivery, minimum stock मिलेगा कह सकते हैं आपकी inventory में available products का complete database यहाँ आपको मिलेगा सर्च inventory अगर आप किसी particular inventory में कोई particular product सर्च करना चाहते हैं तो उस product का नाम इंसर्ट करें जो आप सर्च करना चाहते हैं और drop down list मेनू में से warehouse की location सिलेक करें इसके बाद search बटन पर click करें उधारन के लिए आप dining table नाम का product देवास ना का warehouse पर search करना चाहते हैं तो नाम को insert और select करें जब आप search बटन पर click करेंगे तो एक screen खुलेगी जहां आपको उस particular location पर available सारी dining table के list मिल जाएगी अगर आप पूरी list में से किसी particular product की details देखना चाहते हैं तो view icon पर click करें जब आप इस icon पर click करेंगे तो आपकी सामने एक screen खुलेगी जिसमें आपकी द्वारा select कियेगे product की details अविलेबल होगी अगर आप किसी product की details को edit करना चाहते हैं edit option पर click करें edit option को click करने के बाद आपके सामने एक screen खुलेगी जहां पर आप details को edit कर सकते हैं details को edit करने के बाद save बटन पर click करके details को save करने inventory की document numbers की list देखने के लिए inventory documents option पर click करें जो आपको inventory category की drop down list में मिलेगा इस option पर click करने के बाद inventory की documents आपके सामने होगे inventory के किसी particular document को उसकी search की के साथ search करने के लिए search column की drop down list में search की select करें जब आप search बटन पर click करेंगे तो आपके सामने search से mail खाते हुए सारी documents की list अपियर होगी अगर आप additional search की के साथ आपकी search को expand करना चाहते हैं तो expand search option पर click करें expand search option पर click करने के बाद एक drop down list खुलेगी जहां पर आपको आपकी desired category को select करना होगा desired category को select करने के बाद search बटन पर click करें और उन documents को search करें जिने आप तलाश रहे हैं अगर आप list में से किसी एक particular inventory document को देखना चाहते हैं तो view icon पर click करें इस icon पर click करने के बाद आपकी सामने एक screen खुलेगी जहां पर उस particular page की सारी details होगी internal transfer goods की documents देखने के लिए internal documents option पर click करें यह option प्रोड़क के सभी documents की list डिस्प्ले करेगा जो आप एक inventory से दूसरी में transfer करना चाहते हैं अगर आप किसी particular document को उसके number के साथ दूनना चाहते हैं तो आप search option का use करें इस option की मदद से आप document को उस particular नाम से search कर पाएंगे document को search करने के लिए document number insert करें और search बटन पर click कर दें अगर आप पूरे list में से किसी particular document की details देखना चाहते हैं तो view icon पर click करें जब आप इस icon पर click करेंगे तो आपकी सामने एक screen appear होगी जहां पर आपकी द्वारा select किये गए particular document की सारी details होगी कर दो कर दो प्युर्प में पर आपकी जब रापकी जब हैं